मध्य प्रदेश हाईकोर्ट ने बुरहानपुर के वार्ड नंबर 15 नगहिरी के ही पीएम आवास योजना के तहत ही अपात्रों को मकान आवंटित करने के आरोप लगाते हुए ही जनहित याचिका खारिज कर दी है। याचिकाकर्ता ये साबित नहीं कर सका कि पीएम आवास देने में किसी तरह की गड़बड़ी हुई है। इस वजह से ही हाईकोर्ट ने याचिका दाखिल करने वाले पर पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया है। मध्य प्रदेश हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस रवि विजय मलिमठ और जस्टिस पुष्पेंद्र कौरव की बेंच के सामने ही आवेदक ये साबित नहीं कर सका कि अपात्रों को योजना का लाभ पहुंचाया गया और बेंच के इसे जनहित याचिका का दुरुपयोग मानते हुए ही पच्चीस हजार का जुर्माना लगाते हुए याचिका खारिज कर दी गई। बेंच ने उक्त राशि एक सप्ताह में कोरोना आपदा अधिवक्ता कल्याण कोष में ही जमा कराने के निर्देश दिए हैं। ये जनहित याचिका बुरहानपुर के शहजाद अख्तर उर्फ गुड्डू मौलाना ने दायर की थी। आपको बता दें कि इस याचिका में कहा गया है कि पीएम आवास पाने के लिए लाभार्थियों ने झूठे हल्फनामे दिए और मिली भगत से यह मकान हासिल किया। ये योजना जनता के पैसों का दुरुपयोग हुआ है। आवेदक का कहना है कि ये मकान बेघरों को और निम्न वर्ग के लोगों को उपलब्ध कराने थे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जिनके पास पहले ही पक्के मकान है उन्हें योजना का लाभ पहुंचाया गया। जावेद हबीब के आपत्तिजनक वीडियो को लेकर विरोध तेज होता जा रहा है। भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय के बेटे और इंदौर के विधानसभा क्षेत्र तीन के विधायक आकाश विजयवर्गीय ने एक वीडियो जारी कर 48 घंटे में जावेद हबीब के सेंटर बंद करने का अल्टीमेटम दे दिया है। आपको बता दें कि सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे वीडियो में आकाश विजयवर्गीय ने कहा कि ये वीडियो इंदौर के सभी प्रशासनिक अधिकारियों के लिए है और 48 घंटे के अंदर जावेद हबीब के नाम से चल रहे सभी संसाधनों को बंद कर दिया जाए और हम इंदौर में ही इसके संस्थान नहीं चलने देंगे। अगर 48 घंटे में इसके सेंटर बंद नहीं किए जाते तो हम इसके खिलाफ आंदोलन करेंगे। छत्तीसगढ़ में बढ़ते कोरोना के मामलों के बीच ही कुछ और आंकड़े सामने आए हैं और जिसके चलते स्वास्थ्य महकमे में हड़कंप मच गया है। आपको बता दें कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस राज्य पुलिस अकादमी परिसर में ही कोरोना विस्फोट हुआ है। वहां के छह से अधिक लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं, जिनकी उम्र 30 से 34 साल के बीच बताई जा रही है। आपको बता दें कि शुक्रवार को ही अकादमी में ही दसवीं और बारहवीं के बैच का पासिंग आउट परेड हुई थी और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, गृह मंत्री ताम्रध्वज साहू और नगरीय प्रशासन मंत्री डॉक्टर शिव डहरिया सहित वरिष्ठ पुलिस अधिकारी इस आयोजन में शामिल थे। और स्वास्थ्य विभाग के मुताबिक शुक्रवार को प्रदेश में ही चौवालीस हजार सात सौ तिहत्तर नमूनों की जांच हुई और इस दौरान दो हजार 828 नए मामले की पुष्टि हुई है और इस मान में ही प्रदेश की संक्रमण दर खतरे के निशान को पार कर छह दशमलव बत्तीस प्रतिशत तक पहुँच गई है और सबसे अधिक आठ सौ निन्यानवे केस अकेले रायपुर के बताए जा रहे हैं और इनमें बहत्तर की उम्र और एक साल से अठारह साल के बीच की बताई जा रही है। रायपुर में भी आपको बता दें कि चंद्रखुरी पुलिस एकेडमी के ही अलावा सीआईएसएफ के माना स्थित परिसर पुलिस मुख्यालय रायपुर, एआईआईएमएस और जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज हॉस्टल में भी कई संक्रमितों का पता चला है। सभी को आइसोलेट कर दिया गया है और एक महिला प्रशासनिक अधिकारी के भी संक्रमण की चपेट में आने की खबर सामने आई है। इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं हो पाई है और रायपुर शहर के हर हिस्से में कोरोना के मरीज मिले हैं। हालात ऐसे हैं कि प्रशासन ने 45 इमारतों को कंटेनमेंट जोन में भी रख दिया है और इसके तहत स्वयंसेवक लोगों को मास्क पहनने, रहने और शारीरिक दूरी का पालन करने के लिए भी चेताया गया है। मध्य प्रदेश के सीहोर में कलेक्टर चंद्रमोहन ठाकुर और एसपी मयंक अवस्थी ने रोको टोको अभियान के तहत ही कोतवाली चौराहे से तहसील चौराहे तक बिना मास्क के घूम रहे लोगों को रोका है और उन्हें टोका भी है और उन्हें मास्क लगाने के साथ ही सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने की भी समझाइश की है। आपको बता दें कि दल बल के साथ ही नगर भ्रमण पर निकले कलेक्टर और एसपी के बिना मास्क के घूम रहे लोगों को रोककर डांटने वाले लहजे में ही कहा कि तुम्हें शर्म नहीं आती। राहगीरों और दुकानदारों को टोकने के साथ ही कलेक्टर और एसपी ने बिना मास्क वाले लोगों को फेस मास्क पर वितरण भी किया है। नगर पालिका के अमले के ने ही बिना मास्क के दुकान संचालित करने वाले दुकानदारों और बिना मास्क के बाजार में घूम रहे लोगों पर जुर्माने की कार्रवाई भी की है। आपको बता दें कि अमले ने बिना मास्क वाले सोलह लोगों को ही कार्रवाई करते हुए तीन सौ तीन, माफ कीजिए, तीन हजार तीन सौ रुपए का जुर्माना वसूला है और कलेक्टर और एसपी ने कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए आम जनता को भी हिदायत दी है। उन्होंने नागरिकों से मास्क, सैनिटाइजर और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने की अपील की है। वही काम न होने पर लोगों को घरों में ही रहने की भी आ, आ, रहने के निर्देश दिए गए हैं और आपको बता दें कि उन्हें लगातार कोरोना से बचाव के लिए आदेश भी दिए जा रहे हैं ताकि कोरोना संक्रमण और ज्यादा ना फैले। छत्तीसगढ़ के कांकेर जिले के चारामा थाना क्षेत्र में महिला को आग में जलाकर उसकी हत्या कर दी गई है। मामला ग्राम चिनौरी का बताया जा रहा है, जहां पर महिला को पांच साल पहले प्रेम विवाह की सजा ससुर ससुर वालों ने ही इतना खौफनाक दिया है कि हृदय विदारक दी है। उसने पाँच दिनों तक अस्पताल में ही ज़िंदगी मौत से संघर्ष करने के बाद आज अपना दम तोड़ दिया। महिला ने मौत से पहले पुलिस और अधिकारियों के सामने हत्यारों को लेकर बयान भी दिया था। मायके के लोगों की शिकायत पर पुलिस ने केस फ़िलहाल दर्ज कर लिया है। आरोपियों की धरपकड़ कर शुरू कर दी गई है। मायके के लोगों ने पुलिस को बताया कि सरस्वती सिन्हा ने ही पाँच साल पहले अंतरजातीय प्रेम विवाह किया था और ससुराल के लोगों ने ही उसके ऊपर मिट्टी का तेल छिड़क कर आग लगा दिया। पीड़ित ने अस्पताल में ही मौत से जंग लड़ते हुए दम तोड़ दिया और कांकेर एसपी शलभ सिन्हा ने कहा कि मामले की जाँच चल रही है और आरोपियों की जल्द ही गिरफ्तारी भी कर ली जाएगी।